हरे कृष्णा। बाणासुर के पास बाणलिंगम, भगवान शिव भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त हुए बाणासुर। बाणासुर कौन थे? देखिए, प्रहलाद महाराज के वंशज हुए बलि महाराज, और बलि महाराज के सौ पुत्र हुए, उन सौ पुत्र में सबसे बड़े पुत्र थे बाणासुर। एक साधारण व्यक्ति के दो हाथ होते हैं, लेकिन बाणासुर ने तपस्या करके एक हज़ार हाथ प्राप्त कर लिए थे। शोनितपुर नामक स्थान पे वो राज करते थे और जितने भी असुर थे उनके राजा थे। जैसे उनके पिता बलि महाराज बहुत शक्तिशाली थे और शक्तिशाली के साथ उनको तपस्या और भगवान के विग्रह की पूजा में बहुत इंटरेस्ट था, ऐसी बाणासुर को भी बहुत इंटरेस्ट था और विशेष रूप से भगवान शिव के बड़े भक्त थे। और भगवान शिव के भक्त होने से उनकी बहुत इच्छा थी तपस्या करके भगवान शिव से कुछ ऐसी शक्तियाँ, देखिए ऑलरेडी बहुत शक्तिशाली थे, लेकिन वो हमेशा और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा शक्ति प्राप्त करना चाहते थे। होता है इस जगत में व्यक्ति सोचता है ये पावर भी हो जाए मेरे पास, ये पावर भी हो जाए, जैसे आजकल की डेट में ये सर्टिफिकेट भी मिल जाए, ये सर्टिफिकेट, ये एजुकेशन मिल जाए, या फिर बिजनेस में ये व्यापार भी मेरे साथ हो जाए, ये व्यापार भी मेरे साथ हो जाए। कहीं ना कहीं व्यक्ति और ऐड करता है। कोई खाना पकाता है, कोई कुकिंग करता है, उसको ये रेसिपी भी आती है, ये रेसिपी भी आती है, ये recipe. A person wants to add more and more medals. तो बाणासुर को था मैं तपस्या करूँ और बहुत ज्यादा तपस्या करूँ और कुछ एक्स्ट्रा सिद्धियाँ प्राप्त करूँ। हिमालय पर्वत में पहुँच गए तपस्या करने के लिए। भगवान शिव का नाम है आशुतोष, बहुत जल्दी से प्रसन्न हो जाते हैं। तो बड़ी जल्दी से वो बाणासुर के सामने प्रकट भी हो गए, उनकी तपस्या से प्रसन्न हो गए। बोले क्या आशीर्वाद चाहिए? शिव जी ने एक्चुअली बहुत आशीर्वाद दिए, उनको बहुत धन दिया, बहुत शक्ति दी, सब कुछ मिलने के बाद बाणासुर बोलते हैं लेकिन मेरी एक और इच्छा है, अगर आप इजाजत दें, परमिशन दें, आज्ञा दें, तो मैं एक और चीज मांगना चाहता हूं। क्या आप मुझे एक हजार हाथ दे सकते हैं जिनसे मैं एक हजार हाथों से इतने अस्त्र शस्त्र, इतने वेपन संभाल सकूँ कि कोई भी दुश्मन मेरे सामने ना टिक पाए। शिव जी आशुतोष, देखिए जब दिल साफ होता है ना, व्यक्ति दूसरे के दिल में खोट देखता ही नहीं। बाणासुर के अंदर खोट था। क्या खोट था? सिर्फ उनको अपने दुश्मनों से बचाव नहीं करना था, जो दुश्मन नहीं है उनको भी दुश्मन बना के अत्याचार करना था, मतलब इधर उधर हाहाकार मचाना था। शिव जी ने कुछ सोचा नहीं, मांग रहा है तो दे दो। उन्होंने कुछ सोचा नहीं कि इसके पीछे उसका कुछ दूसरा गलत विचार, गलत मोटिव भी हो सकता है। और शिव जी ने दे भी दिया। और ये एक बड़ी सुंदर बात आती है, यहाँ सीखना चाहिए हमको कि कभी-कभी हम मन में सोचते हैं मांगे कि नहीं मांगे, मांगे कि नहीं मांगे। इच्छा हो तो मांग लेना चाहिए, ये भी एक जीवन में रहता है, कभी-कभी शर्म नहीं करनी चाहिए। हाँ, अधर्म काम में शर्म करनी चाहिए, लेकिन अगर आपकी इच्छा धर्म के विरुद्ध नहीं है तो मांगने में शर्माना नहीं चाहिए। हो सकता है कब वो इच्छा मिल जाए, कब वो काम पूरा हो जाए। We should not feel shy. बोलते हैं ना, जो करे शर्म उसके फूटे करम। बाणासुर बड़े खुश हो गए, बोले एक हजार हाथ मिल गए।
आनंद आनंद ही आनंद। पहले तो बड़े शांत राक्षस थे, मतलब युद्ध करते थे बट फिर भी शांत स्वभाव के थे। बोलते हैं ना, फालतू में किसी से पंगा नहीं लेते थे। अभी मालूम है उनके बहुत शक्ति हैं, इधर उधर इसको हराओ, उसको हराओ, उसको हराओ, और आनंद आने लगा। जिसको हराने के बारे में कभी सोचा भी नहीं था उससे भी युद्ध लेके उसको हरा दिया। और शिव जी अपने ध्यान में मग्न थे, उन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया कि बाणासुर क्या कर रहा है। और सबसे बड़ी बात, शिव जी ने बाणासुर पे ज्यादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि जब भी बाणासुर शिव जी के सामने आते थे तो उनके हजार हाथों से जो अनेक प्रकार से जो ड्रम्स बजाते थे, ढोल बजाते थे, उससे शिवजी के तांडव नृत्य में सहायता करते थे। देखिए, कभी-कभी व्यक्ति का स्वभाव रहता है जब वो अपने गुरु के पास या भगवान के सामने आए, उनको सेवा करके प्रसन्न करता है और अपनी गलत हरकतों को छुपा लेता है। और जब भगवान नहीं रहते, गुरु नहीं रहते, तो वो बाकी लोगों के साथ कैसा व्यवहार करता है ये उसके चिंतन में नहीं है उस व्यक्ति के। यहाँ शिवजी को तो प्रसन्न कर रहे हैं, उनके ढोल बजा के शिवजी के नृत्य में सहायता करके, शिवजी प्रसन्न भी बहुत, क्योंकि बहुत अच्छा ढोल बजाते थे बाणासुर, तो बहुत शिवजी प्रसन्न थे इस बात से। और इसलिए शिवजी हमेशा प्रसन्न रहे, उन्होंने कभी भी डाउट नहीं किया। इस हद तक शिवजी प्रसन्न हो गए। शिवजी इतना आनंद में रहते थे अपने ध्यान में, भजन में, कीर्तन में और नृत्य में, शिवजी ने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। और बाणासुर का उद्दंडता, एरोगेंस, ऑडेसिटी इतना बढ़ गया। एक दिन शिवजी को बोलते, जरा आप ध्यान रखना, मेरा जो शहर मैंने बनाया है शोनितपुर पे राज करता हूं, आप उसका देखभाल करना। मानो शिवजी को बोल रहे हो आप यहाँ के चौकीदार बनो। शिवजी मान तो गए क्योंकि प्रसन्न थे, ठीक है अपना बच्चा है, लेकिन कहीं ना कहीं सोचे हद होती है ना इसकी बेशर्मी की, कैसे बोल दिया इसने, मुझे ही अपनी सेवा में लगा रहा है। जैसे जैसे दिन बढ़ते गए, अभी शिवजी साक्षात उनके गार्ड बन के उनकी सेवा कर रहे हैं कि हाँ भाई ये शोनितपुर अपने आदमी, अपने बच्चे की नगरी है, इसकी सेवा, इसको रक्षा करो। समय बीतता गया और उसके बाद उनका अत्याचार बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, और एक समय इतना युद्ध किया उन्होंने, बोर हो गए। बाणासुर बोर हो गए, बोले अब जिसको भी हराता हूं ऐसे मिनटों में, सेकंड्स में हरा देता हूं, कोई मजा ही नहीं आ रहा युद्ध करने का। तो एक दिन शिवजी के पास आके बोलते हैं, बोले ऐसा कुछ, बोलते हैं जैसे हाथ में खुजली हो रही है, कुछ तो करना है, युद्ध करना है, शक्ति मेरी मसल्स रेस्टलेस हो रही है, तो क्या करना चाहिए? शिवजी ने बोला चिंता मत कर, एक समय पे सही आएगा, तुम्हारे पास ऐसा व्यक्ति आएगा योद्धा, तुम्हें मजा आएगा। और सेकंड पार्ट बोल दिया मजा ही नहीं आएगा, तुम्हारे अहंकार को चकनाचूर कर देगा। लेकिन जब उन्होंने बोला तुम्हारा योद्धा आएगा जो मजा आएगा, तुम्हारी बराबरी का होगा, तुमसे अच्छा बल्कि तुमसे सुपीरियर ही होगा, तो बाणासुर वो सुन के खुश हो गए। उन्होंने सेकंड बात सुनी ही नहीं कि मेरा अहंकार चकनाचूर हो जाएगा। वो इतने खुश हो गए अपनी बराबरी का। एक बात है वैसे, जॉब सेटिस्फैक्शन, जॉब फुलफिलमेंट हर व्यक्ति को चाहिए कि मैं जो कर रहा हूं मेरी क्षमता के अनुसार मुझे कार्य मिल रहा है कि नहीं, और वो क्षमता के अनुसार ना मिले तो व्यक्ति बोर हो जाता है। बाणासुर का भी ऐसे ही था, बड़े खुश हो गए बाणासुर, एक समय आएगा।
समय बीतता गया, बाणासुर की पुत्री थी, उषा नाम था उसका, अत्यधिक सुंदर पुत्री थी और बाणासुर को उषा से बहुत बहुत प्रेम था। उनकी पुत्री हैं और बहुत आसक्ति थे और सोच भी नहीं सकते थे कि कोई इस उषा पे नजर डाले या उषा उनकी नजरों से दूर जाए। लेकिन उषा जब बड़ी हो रही थी, एक रात उषा को सपना आया और स्वप्न में आया कि एक बहुत ही सुंदर हैंडसम युवक है और उषा की इच्छा हो गई कि पति हो तो ये। जब वो नींद से उठी, उनकी एक सहेली थी चित्रलेखा, चित्रलेखा जो कि बहुत, उनके पास बहुत सारी जादुई शक्ति थी। चित्रलेखा को उन्होंने पूरा, उनकी बहुत कॉन्फिडेंशियल फ्रेंड थी, सब खुल के बोल सकती थी। तो चित्रलेखा को उन्होंने अपने मन की बात बताई कि कैसे कैसे ये व्यक्ति आया, कौन है ये व्यक्ति पता नहीं। चित्रलेखा ने अपने दिव्य दृष्टि से अलग-अलग पुरुषों पे ध्यान लगाया और उनका चित्र बना के दिखाया। सब चित्र बना के दिखा दिए और एक एक चित्र दिखा रही थी। इंद्र का चित्र बनाया, ब्रह्मा जी का चित्र बनाया, कार्तिकेय का चित्र बनाया, सब चित्र बना के उसके सामने रखती गई, कहीं वो पुरुष ये तो नहीं, ये तो नहीं, ये तो नहीं। लंबा समय बीत गया, जितना पेंटिंग बनाया उषा बोले ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं। और उषा ये भी जानती थी कि मैं अपने पिता को ये बात नहीं बता सकती, क्योंकि पिता तो सोच ही नहीं सकते कि उषा उनसे दूर जाए, इतना अटैच थे उषा से। विवाह का तो सोच ही नहीं रहे थे, वो तो दूर दूर की बात, ऐसा कोई आके किडनैप करके ले जाए वो तो सोच भी नहीं सकते थे। बहुत डरती थी। चित्रलेखा से बोला और बनाते बनाते फाइनली चित्रलेखा ने भगवान श्री कृष्ण के पोते अनिरुद्ध का फोटो बना दिया, चित्र बना दिया। चित्रलेखा जो पूरा चित्र को वहां पे बना देती है आपके सामने, जिसका भी नाम बोलो। और जैसे ही वो देखा उषा के, उषा के आंखों में, उषा के चेहरे पे जो एक प्रकार की, अ, अ, शर्म सी बोलते हैं ना, बहुत ही शाइनेस, और वो, अ, उ-, अनिरुद्ध को देखते ही बोले हाँ यही है वो जो मेरे स्वप्न में आया था। और चित्रलेखा केवल पेंटिंग बनाने में चतुर नहीं थी, वो तो मंत्रों का उच्चारण करके किसी को भी ला सकती थी। बोले अर्धरात्रि को उन्होंने अपनी अद्भुत शक्तियों का प्रयोग किया और भगवान कृष्ण की नगरी से अनिरुद्ध को उषा के महल में शोणितपुर में ट्रांसफर कर दिया। और जब अगले दिन सुबह अनिरुद्ध उठे, सरप्राइज, ये कहां मैं आ गया, मैं तो द्वारका में सोया हुआ था। और उठते ही सामने उनकी नजर उषा पड़ी, उषा पे पड़ी, और जैसे उषा को अनिरुद्ध से आकर्षण था, अनिरुद्ध को भी उषा को देखते ही समझ गया ये कन्या हम एक दूसरे के लिए बने हैं। उनको भी उनसे देखते ही प्रेम हो गया, उनका समझ गया, बोलते हैं ना मेड इन हेवन, ऊपर से बन के आए हैं रिश्ते। लेकिन अब था बाणासुर का सामना कैसे करेंगे, और समय से बाणासुर को मालूम चल ही गया कि अनिरुद्ध उषा के महल में निवास कर रहे हैं। बहुत क्रोधित, बहुत क्रोधित।
उन्होंने फैसला दे दिया कि मेरी पुत्री को एक ऐसी जगह पे बंद रखा जाए ताकि कोई उसको लेके ना जा सके और उसके आसपास पूरा अग्नि का पहरा होना चाहिए और अनिरुद्ध को मार दिया जाए। पूरी सेना बाणासुर की अनिरुद्ध के साथ युद्ध करने निकल गई, लेकिन अनिरुद्ध कृष्ण के पोते हैं, कोई मजाक है, ऐसा युद्ध किया, अनिरुद्ध ने सेना को हरा दिया। फिर बाणासुर स्वयं आया और बाणासुर के हजार हाथों से जो उन्होंने युद्ध किया, अनिरुद्ध को बंदी बना लिया। अब यह समाचार पहुंच गया भगवान कृष्ण के पास। नारद मुनि स्वयं यह समाचार लेके गए। Narad Muni is like a journalist of those times. यहां से वहां समाचार, इधर ये हुआ, इधर वो हुआ, इधर ये हुआ, पूरा समाचार लेके पहुंच गए उस समय। और कृष्ण ने अपनी पूरी सेना एकत्र की। कौन कौन नहीं आया वहां पे, बलराम जी आए, सात्यकी आए, प्रद्युम्न आए, सब लोग पहुंच गए। भयंकर युद्ध, भयंकर युद्ध। अनिरुद्ध को ऐसा ऐसा सॉरी अनिरुद्ध नहीं, अ, इनके पिताजी उषा के बाणासुर को ऐसा मजा चखाया कृष्ण भगवान ने, उनकी सेना ने ऐसा मजा चखाया, बाणासुर समझ गए। और बाणासुर पुकारते रहे, कृष्ण, शिव जी को पुकारते रहे, सहायता करो, सहायता करो। बाणासुर को आनंद भी आ रहा था कि जिस इच्छा को रखा था कि ऐसा कुछ युद्ध हो जाए, आज वो युद्ध का मौका मिला है। बहुत खुश थे बाणासुर, बहुत खुश थे। लेकिन उनके भगवान और शिव को पुकार रहे हैं, शिव नहीं आ रहे, और जो शिव को पुकार रहे हैं शिव नहीं आ रहे। और कृष्ण अपने सुदर्शन चक्र से एक एक हाथ बाणासुर का काटते गए, काटते गए, काटते गए। वो शिव को पुकार रहे हैं, शिव नहीं आ रहे। फाइनली जब आखिरी दो हाथ रह गए थे और उन्होंने बड़े ही हेल्पलेसली शिव जी को पुकारा, और तब शिव जी प्रकट हुए। और शिव जी ने भगवान कृष्ण से विनंती करी कि मेरा भक्त है, इसके दो हाथ रहने दो, मेन तो इसका अहंकार चकनाचूर करना था, वो आपने कर दिया, अब ये सभ्य बन गया है। और उषा तो अभी आप ही की हो गई, अनिरुद्ध के साथ उनका विवाह हो जाएगा। और कृष्ण ने जब शिवजी ने विनंती करी तो कृष्ण ने भी शांत हो गए। कृष्ण ने बोला ठीक है। इतना सब जब उथल पुथल हो गया बाणासुर के जीवन में, तब बाणासुर समझ गए कि जीवन में जो प्राप्त करना था कर लिया। एक साधारण असुर बन के भी देख लिया, एक बहुत बड़ा शक्तिशाली प्रसिद्ध प्रभावशाली असुर बन के भी देख लिया जिसकी शक्ति से लोग डरने लगे। पहले दो हाथ थे, फिर हजार हाथों का भी मजा देख लिया, शिव के लिए तांडव नृत्य करके भी देख लिया, जो जो बड़े बड़े काम करने थे सब कर लिए। अभी जीवन में और कोई इच्छा नहीं, शांत हो गए। देखिए प्रहलाद महाराज के वंश में है, बलि महाराज के वंश में है, तो कहीं ना कहीं एक आध्यात्मिक प्रकार का विचार तो है। शांत हो गए और नर्मदा नदी के तट पे बैठ गए और भगवान शिव पे ध्यान लगाने लगे।
और अब सोच रहे थे अब बस जीवन में संतुष्टि चाहिए, भगवान शिव ही मुझे मार्गदर्शन करेंगे। शिव जी प्रकट हो गए और उन्होंने शिव जी से अपनी इच्छा रखी कि मुझे आपका एक गण बनना है, एक एसोसिएट बोलते हैं ना, शिव गण, आपका एक गण बनना है, आपके साथ रहना है और मुझे एक शिवलिंग चाहिए और मेरे शिवलिंग का नाम होना चाहिए बाण लिंगम, बाणासुर का लिंगम। हाँ, बोले मुझे आपका, मेरा जो शिवलिंग है उसका नाम बाणालिंगम होना चाहिए, ताकि जब भी लोग उसके दर्शन लें तो आप ये पूरी कथा को स्मरण करें। शिव जी ने आशीर्वाद दिया, अभी बच्चा शांत हो गया है, संतुष्ट हो गया है, सारा उसका उद्दंडता चली गई है। There is no harm in blessing now. तो नर्मदा नदी में वो बाण लिंगम पाए जाते हैं जो भगवान शिव के ही रूप माने जाते हैं। ये स्वयंभू सेल्फ मैनिफेस्टेड लिंगम है, ऐसा नहीं किसी मनुष्य के हाथों ने उनको तराशा है। जैसे भगवान विष्णु का चिन्ह है शालिग्राम, ऐसे ही भगवान शिव का चिन्ह है बाणलिंगम। यहां तक कि नर्मदा नदी भी भगवान शिव के ही दिव्य देह से उत्पन्न हुई है, इसीलिए नर्मदा का नाम है शंकरी, जो शंकर से, जो भगवान शिव की पुत्री मानी जाती है।